लुप कि आप सभी लोग ठीक होंगे स्रुक्षित होंगे सेफ होंगे अपना ध्यां रख रहोंगे और अपनी फैंली का ध्यां रख रहोंगे मैं हूँ आपका एजुकेटर विरेंदर सिंग और स्वागत है आपका e-learning के योडियोप चैनल पे चलिए आपको एक चीज बता देता हूँ कि ICMR अपना paper pattern change करने वाला है आप सोच रहोंगे यह क्या बोल रहे हैं ठीक है सो अभी मैं प्रूफ करता हूँ कि ICMR अपना paper pattern change करने नोटिफिकेशन आउट हो चुका है सारी इन्फॉर्मेशन आपको बता देके exactly क्या क्या चीज़े हैं तो आप अगर जड़ा से देखेगा फोकस करिएगी यह नोटिफिकेशन है जूनियर रिसर्च फेलोसिप का जिन्होंने की ICMR और PGIM जो की PGIMER की वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा यह वेबसाइट पर जाके आप देख सकते हैं यहां से इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ तो दिस इस कंप्यूटर बेस टेस्ट पहले मतलब ऑनलाइन टेस्ट होगा और यह जो इन्होंने डेट एन्नाउंस किया है ध्यान देने कूसिस करिएगा कि that is like 12 सेप्टेमब notification for filing online application will issued in the last week of June मतलब जो filing करने के लिए जो notification आएगा online application के लिए कि आप कैसे fill कर सकते हैं कैसे सारी चीज़े कर सकते हैं उसके लिए last week of June में notification आएगा and tentatively जो आपका dates है कि कब से start होगा form भरना तो वो 1 July से लेके 31 July तक अगर simple सब्दों की बात करें तो exam जो है 12 September को बोला गया है and form आएगा 1 July को यह ICMR ने अभी तक आपको बता दिया गया है so this is like कि अब आप set कर लीजे कि मैंने आपको पहले ही बोला था कि September के आसपा से exams आपके CSIR के भी जा सकते है ICMR भी near about date decide कर चुका है DBT जो है वो बताई रहा है कि मैं date जो है announce करने वाला हूँ तो यानि कि कुल मिला जुला के आपको कमर कशने का वक्त आ चुका है अब कई लोग सूच रहोंगे कि मैंने आपसे बोला था कि अरे क्या है कि exam का जो specifically बात कर रहते हैं हमारे पास tentative जो pattern है वो change होने वाला because previously जो चीज चल रही थी जए previously अगर हम बात करते हैं तो उस particular condition में क्या हो रहा था कि here they have given duration duration जो इन्होंने बताया था पहले दो घंटे हुआ करते थे और दो घंटे को अगर हम बात करें so that is like 120 minutes लेकिन अभी के हिसाब से अगर आप बात करोगे तो 90 minutes यानि कि अगर आप इसको देखेंगे तो ये 3 to 4.30 pm मतलब 90 minutes आपको मिल रहे हैं खुल मिला के तो जब 90 minutes आपको म किया गया है समय कम किया गया है तो number of questions कैसे होंगे paper pattern कैसे होगा जैसे कि आपको बताया जारा कि इसमें बताया दो sections पहले हुआ करते थे section A के पास 50 questions और section B के पास जो होते थे वो almost 50 questions होते थे मतलब 100 questions specifically होते थे तो यहाँ पर दिया गया कि section 2 section 50 questions है जो कि एक mark को carry करता है और section specifically B और C हुआ करते थे जिसमें कि 100 questions हुआ करते थे और 75 आपको attempt करना होता था C social science के लिए था और B life science के लिए होता था और in the case candidate attempts more than 75 तो उसमें जो first 75 को count किया जाता था और किया जाता निगेटिव मार्किंग यहाँ पर आपको 0.5 जो चल रहा था यह previous pattern जो था ICMR का था सो कुल मिला जुला के जैसा कि मैंने आपसे कहा कि maybe जैसे कि इन्होंने अभी mention किया हुआ है specifically कि एक्जाम जो है अब 90 मिनट में लेंगे तो 90 मिनट में लेंगे तो section A और section B में question का pattern क्या change होगा क्या यह section B को 75 की जगा अब 50 पे लाना चाह रहे हैं जहां तक मेरा अनुमान कहता है जो paper pattern में change होगा section A के पास 50 question रहेंगे और section B के पास जो है वो 50 question रहेंगे जो की पहले 100 में से 75 आपको करने थे तो अब यह कुछ possibilities इस तरीके से हो सकती है कि section A में 50 question आप कर रहे थे और section B में 75 में से आपको 50 करना रहें तो यह possibility हो सकती है I am not like telling कि यही होगा but maybe the possibility is there यह तो decide आपको हो जाएगा जैसे ही exam का date announce होगा जैसे ही information आएगा और information brochure आएगा तो आपको खुद पता चल जाएगे कि exactly क्या dates होने वाल है तो this may be the possibilities, this may be the paper pattern, date decide हो चुका है कमर कस लीजिए यानि 2 घंटे के बजाए 90 मिनट का exam होने वाला है यानि और fast आपको होना अगर number कम ना करके इन्होंने समय सिर्फ घटाया है तब तो और भी लूटिया डूबने वाली है मतलब कुल मिला जुला के कमर कस लीजिए और मेहनत करिए अब सवाल आता है इंतजार कर रहोंगे सर कुछ पढ़ाओगे या नहीं है ये e-learnum पे कुछ कोर्स आएगा कि नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा भाई जब तक विरेंद्रु सिंग है और जब तक आप है तब त इस बार कोसिस करते हैं एक और कुछ अच्छे पोर्स लेकि आने के लिए ICMR, DBT, JRF या कुछ भी तो वेट करिए और इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई information, कोई वीडियो लेकि आऊ तो आपको update मिल सके चलिए अगर ये वीडियो अच्छा लग मैं हूँ enzyme तो आप है substrate CSIR को पाने में अपना होगा lead, activation energy कम करके कर दूँगा मैं activate, product बनके आप सबने लेना लपेट मैं पढ़ाऊंगा सारे units smartly और efficiently जिसे आप crack कर पाएंगे CSIR 2021 को quickly and confidently मेरे कोर्से सुरू हो रहे हैं Unicademy Plus से 7 December में और पाइए हर महिने दो नए कोर्से सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ एक सब्सक्रिप्स में तो Unicademy Plus सब्सक्राइब करना ना बूले, install कर ये learning app and जुड़ जाईए मेरे साथ और मेरे profile पे जाके सारे information को देख लीजे यूज कर ये refler code, viran और viran live to get the 10% discount चलिए मिलके करते हैं आपके सपने को पूरा सिर्फ और सिर्फ 6 मीने में जुड़ी है हमारे साथ Unicademy Plus पे, let's crack it